हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट जस्ट फॉर कोड। दोस्तों आ गया हूं आप लोग के लिए अमेजिंग project लेकर के MERN CRUD ऑपरेशन, यानी कि मर्न की हेल्प से हम CRUD ऑपरेशन बनाना सीखेंगे। काफ़ी बेहतरीन चीज़ होता है ये CRUD बनाना और मर्न की हेल्प से आप सीखने जा रहे हो, यानी कि MongoDB, Express, React and Node.js की हेल्प से। तो सबसे पहले आप समझिए कि जो आप ये डिज़ाइन देख रहे हैं ये हम React.js में बनाने वाले हैं। MongoDB यानी कि डेटाबेस होता है, Express का यूज करेंगे हम रेस्ट एपीआई वगैरह बिल्ड करने के लिए, यानी कि Node.js का ही फ्रेमवर्क है Express, तो Express.js का यूज़ करने वाले हम रेस्ट एपीआई बनाने के लिए। आपको बहुत ही आसानी से रेस्ट एपीआई डेवलप करना सिखाया जाएगा, कैसे फ्रंट एंड को backend से कनेक्ट करते हैं, कैसे आप यहाँ से रिक्वेस्ट करके डेटा इंसर्ट करेंगे, कैसे आप डेटा रीड करेंगे, लाइव कैसे डेटा Update होगा, Delete होगा, सब कुछ आपको बताया जाएगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप डेटा इंसर्ट कर पाएंगे, यानी कि नया डेटा आप यहाँ से इंसर्ट कर पाएंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर फुल नेम डाल दिया इस तरीके से, उसके बाद मैंने ईमेल डाल दिया, तो कुछ भी ईमेल डाल सकते हैं हम, जो भी आपकी, अच्छा जो ईमेल डालेंगे वो पहले से अगर होगा तो उसके लिए आपको वार्निंग मिल जाएगा, ठीक है। मैंने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लिया, मैंने जेंडर सेलेक्ट कर लिया, एड्रेस मैंने सेलेक्ट कर लिया इस तरीके से, यानी कि एड्रेस मैंने इनपुट कर दिया। रजिस्टर पे क्लिक करूँगा, नोटिस करिए रजिस्ट्रेशन हो गया और यहाँ पर एक बार में पाँच ही डेटा दिखेगा और जो अभी जस्ट रजिस्ट्रेशन हुआ वो ये है, ठीक है। एक और डेटा ज़रा यहाँ पर हम इंसर्ट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया और मैंने ये इमेज चूज़ कर लिया। तो बाद फुल नेम डाल देंगे, तो फुल नेम मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया इस तरीके से। कुछ भी आप फुल नेम डाल सकते हैं। ईमेल नोटिस करिए, ये ईमेल ऑलरेडी रजिस्टर है, मैं फिर से इसको डालने की कोशिश करूँगा तो वार्निंग, यानी कि हमें वार्निंग मिलेगा, एरर मिलेगा। देखिए ज़रा आपको समझ में आ जाएगा। मैंने डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद मैंने जेंडर और यहाँ पर मैंने एड्रेस डाल करके रजिस्टर पे क्लिक किया। नोटिस करिए ईमेल ऑलरेडी एग्जिस्ट, इस तरीके का मैसेज आ गया ना, तो ईमेल हमें चेंज करना पड़ेगा। मैंने ईमेल चेंज कर दिया। अब मैं रजिस्टर पे क्लिक करूँगा, नोटिस करिए रिकॉर्ड क्रिएटेड सक्सेसफुली और यहाँ पर ये रिकॉर्ड आ चुका है। ये देखिए, यानी कि एक और, यानी कि यहाँ पर एक बार में पाँच ही डेटा दिखेगा। अभी यहाँ पर टू पे क्लिक करेंगे तब अगला डेटा दिखेगा। ये देखिए बैक करेंगे बैक हो जाएगा, नेक्स्ट करेंगे नेक्स्ट हो जाएगा, वन पे क्लिक करेंगे तो फाइव डेटा, टू पे क्लिक करेंगे तो अगला फाइव डेटा। अभी इसमें डेटा है नहीं इसलिए एक ही डेटा दिख रहा है। और अगर एक और डेटा अगर हम इंसर्ट कर दें तो मल्टीपल डेटा दिखेगा। जैसे मैं एक और डेटा आपको इंसर्ट करके दिखाता हूँ, तो मैंने यहाँ से ये फ़ोटो चूज़ कर लिया। कोई भी फ़ोटो आप चूज़ कर सकते हैं ईजिली। मैंने यहाँ पर जो है डाल दिया इस तरीके से, ठीक है। मैंने नेम डाल दिया यानी कि फुल नेम, उसके बाद मैंने ईमेल डाल दिया इस तरीके से, मोबाइल नंबर मैंने डाल दिया, डेट ऑफ बर्थ मैंने डाल दिया, जेंडर मैंने सेलेक्ट कर लिया, एड्रेस मैंने डिफाइन कर दिया इस तरीके से और रजिस्टर पे क्लिक करूँगा। नोटिस करिए हो गया रजिस्टर, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए, ठीक है, तो एक बार में फाइव डेटा दिखेगा। Update करेंगे यहाँ पर क्लिक करके, फ़ोटो चेंज करना है तो फ़ोटो आप चेंज कर सकते हो ईजिली। मैंने ये फ़ोटो यहाँ पर और Update पे क्लिक कर, नोटिस करिए फ़ोटो Update हो गया लाइव। इस पर क्लिक करेंगे बड़ा फ़ोटो दिखेगा। काफ़ी बेहतरीन project है और काफ़ी कुछ आप लोगों को सीखने को मिलेगा। कैसे आप जो है फ्रंट एंड से रिक्वेस्ट करेंगे backend का, कैसे आप जो है डेटा Delete करेंगे, कैसे आप डेटा Update करेंगे, इंसर्ट करेंगे, सब कुछ डेटा MongoDB कंपास यानी कि डेटाबेस के अंदर स्टोर होता है। आपको एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप, पहले तो डिज़ाइनिंग, उसके बाद रेस्ट एपीआई बिल्ड करना, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कैसे हम फ्रंट एंड से रिक्वेस्ट करेंगे, कैसे डेटा इंसर्ट होगा, कैसे डेटा Delete होगा, कैसे डेटा Update होगा विथ पिक्चर यानी कि प्रोफाइल के साथ। ठीक है, ये देखिए इस पर क्लिक करेंगे तो प्रोफाइल आपका बड़े साइज में दिखेगा। तो ये काफ़ी बेहतरीन project है और इसमें आप लोग काफ़ी कुछ सीखने वाले हो। आप रेस्ट एपीआई बनाना सीख जाएंगे, ये समझ लीजिए। तो बिना देरी किए हम project का शुरुआत करेंगे। सबसे पहले हम सेटअप करेंगे यानी कि फ्रंट एंड का, उसके बाद हम पूरा डिज़ाइन कंप्लीट कर लेंगे और फिर हम Node.js यानी कि backend का सेटअप करेंगे, उसके बाद हम रेस्ट एपीआई बनाएंगे और फिर हम फ्रंट एंड और backend को कनेक्ट करके डेटा कैसे इंसर्ट करना है, कैसे Delete करना है, कैसे Update करना है, वो सारी चीज़ें सीखने वाले हैं। जैसे मैंने इसको Delete करना है तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया, नोटिस करिए रिकॉर्ड डिलीटेड सक्सेसफुली, यहाँ से चला गया। ठीक है, यहाँ पर देखिए नोटिस करिए, ठीक है, डेटा आपका Delete हो चुका है। तो बहुत ही बेहतरीन project है ये और इसको बनाने के बाद आपको किसी भी तरह का इशू नहीं होने वाला है। काफ़ी कुछ आप लोग सीखने वाले हो इस project के अंदर। तो बिना देरी किए हम इस project का सेटअप करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम फ्रंट एंड का सेटअप करेंगे, उसके बाद हम backend का सेटअप करेंगे। तो आपको एक एक स्टेप बताया जाएगा, बस आपको पेशेंस रखना है और जिस तरीके से आपको ट्रेनिंग दी जाएगी उस तरीके से आपको चीज़ों को कंप्लीट करते हुए चलना है। I hope चीज़ें क्लियर होंगी। बिना देरी किए हम चलिए फ्रंट एंड को स्टार्ट करते हैं सेटअप करना। सीएमडी को ओपन कर लीजिएगा इस तरीके से। सबसे पहले हम डेस्कटॉप पे जाएंगे, तो मैंने सीडी डेस्कटॉप एक्सेस कर लिया। मुझे डेस्कटॉप पे एक नया फोल्डर बनाना है, तो फोल्डर बनाने के लिए मैं यहाँ पर mkdir इस कमांड का यूज करूँगा और अपने फोल्डर का नाम दूंगा। तो मुझे मर्न हाइफन CRUD इसके नाम से फोल्डर बनाना है, इसलिए मैंने मर्न CRUD ये फोल्डर का नाम दे दिया। तो एक फोल्डर बन जाएगा डेस्कटॉप पे। अब हम उस फोल्डर के अंदर चलेंगे, यानी कि जो मर्न CRUD हमने फोल्डर बनाया ना उसमें चलेंगे। तो उसमें जाने के लिए cd मर्न CRUD ये लिख देंगे तो उस फोल्डर में आप चले जाएंगे। अब इस फोल्डर के अंदर हमें फ्रंट एंड को बनाना है, यानी कि फ्रंट एंड का पूरा सेटअप करना है। इसीलिए हम क्या करेंगे, यानी कि React का एक एप्लीकेशन बनाना है। तो बहुत ही सिंपल होता है React का एप्लीकेशन बनाना। आपको कमांड चलाना है npm Create और यहाँ पर आपको डिफाइन करना है vite at the rate latest, ये कमांड आपको डिफाइन करना है। देख लीजिए ऐसे ही लिखिएगा, स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक नहीं करिएगा। इंटर प्रेस कर देंगे। इंटर प्रेस करते ही जैसे ही आप इंटर प्रेस करेंगे project का नाम आपसे पूछा जाएगा। मे बी आपको ये बताया जाए कि need to install the following package, यानी कि ये पैकेज आपको हो सकता है इंस्टॉल करने बोला जाए। तो कुछ कहीं करना है, बस आपको इंटर प्रेस कर देना है। इंटर जैसे आप प्रेस करेंगे ये पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आपसे भी project का नाम पूछा जाएगा। ठीक है, तो project का नाम यहाँ पर डिफाइन करेंगे। project का नाम क्या है जो भी आपको डिफाइन करना, मैं फ्रंट एंड के नाम से डिफाइन कर देता हूँ।
तो यहाँ पर मैंने ऐसे डिफाइन कर दिया फ्रंट एंड, ठीक है। तो कुछ भी आप project का नाम रख सकते हैं, मैंने फ्रंट एंड रखा। तो ये किस फोल्डर में बनेगा, ये जो मर्न CRUD ऑपरेशन है, यानी कि मर्न CRUD, ये प्रो जो फोल्डर नेम है, इसी में फ्रंट एंड के नाम से एक नया जो है project Create हो जाएगा। तो आपको कौन सा फ्रेमवर्क यूज़ करना है, मैं React.js का यूज़ करने वाला हूँ, इसलिए मैंने React सेलेक्ट कर लिया। तो डाउन एरो को दबाएंगे या अप एरो की, तो ये ऊपर नीचे होगा। ये जो सिंबल है ना, ये React के सामने होना चाहिए, इंटर प्रेस कर देंगे। क्या यूज़ करने वाले हैं आप, टाइप स्क्रिप्ट या JavaScript. तो मैं JavaScript का यूज़ करने वाला हूँ, इसलिए मैंने JavaScript सेलेक्ट कर लिया, इंटर प्रेस कर देंगे, ये project Create हो जाएगा। अब सबसे पहले ये कमांड आपको चलाना है सी डी फ्रंट एंड, ताकि फ्रंट एंड को आप एक्सेस कर सकें। तो ये देखिए फ्रंट एंड के अंदर अभी आ गए। अब उसके बाद हमें एन पी एम इंस्टॉल चलाना है, ताकि जितना भी डिपेंडेंसी है वो सब इंस्टॉल हो जाए। तो एन पी एम इंस्टॉल ये कमांड चला दीजिए, इससे जो भी आपका डिपेंडेंसी है वो सब इंस्टॉल हो जाएगा, नोड मॉड्यूल फोल्डर Create हो जाएगा, ठीक है। पेशेंस रखेंगे थोड़ा, तो जो भी रिक्वायरमेंट था वो सब इंस्टॉल हो जाएगा। अब N P M run dev करके आप जो है इस project को कंपाइल कर सकते हो। लेकिन project को कंपाइल करने से पहले हम इस project में Tailwind का सेटअप करेंगे और Ant Design का सेटअप करेंगे। अगर आपको नहीं आता है Tailwind और Ant Design, कोई बात नहीं, बहुत ही ईजी है और आपको Ant Design आना ही चाहिए। अगर आप React सीख रहे हो, React पे काम कर रहे हो, तो आपको Ant Design वगैरह आना चाहिए। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान फ्रेमवर्क है, बहुत कुछ आप सीख सकते हो Ant Design की हेल्प से और बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन आप बना सकते हो Ant Design की हेल्प से। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे यूज करना है, don't worry. Tailwind का भी सेटअप करेंगे और Ant Design का भी हम सेटअप करेंगे। तो सबसे पहले हम Tailwind का सेटअप कर लेते हैं। उसके लिए Tailwind की website पे आपको आना होगा। तो नया टैब लीजिएगा और ब्राउज़र में लिखिएगा tailwindcss.com, यही लिखिएगा tailwindcss.com। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखिए tailwind.com मत खोलिएगा, tailwindcss.com, ठीक है, website का नाम ये है, इसी को खोलिएगा। अब आपको गेटिंग स्टार्टेड या डॉक्स पे क्लिक करना है। इस तरीके से आपको नीचे की तरफ इंस्टॉलेशन पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉलेशन पे क्लिक करने के बाद आपको फ्रेमवर्क का गाइड, इस पर क्लिक करना है। आपको नीचे की तरफ वाइट दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है, या इसको वीट भी पढ़ते हैं। ये जो आपका फर्स्ट लाइन होगा तो आपको कॉपी कर लेना है कंट्रोल सी करके और टर्मिनल में ला करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है। इंटर राइट क्लिक कर देंगे, पेस्ट हो जाएगा। बस आपको इंटर प्रेस कर देना है, ठीक है। इंटर प्रेस कर देंगे तो ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा, बस पेशेंस रखेंगे तो। ये देखिए, अच्छा ये इसके, अच्छा ये डन now run, अच्छा ठीक है। ये तो हमने शायद project का कमांड कॉपी कर लिया कि कैसे project Create करना है। तो ये कमांड नहीं कॉपी करना था, कोई बात नहीं, आपने चला दिया तो उससे कोई इशू नहीं है। इसके नीचे वाला ये कमांड कॉपी करिएगा कंट्रोल सी करके, ठीक है। कॉपी करने के बाद टर्मिनल में आना है और यहाँ पर राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना है। कॉपी नहीं हुआ शायद, तो मैं फिर से कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर जा करके मैंने कंट्रोल सी करके कॉपी किया और यहाँ पर ला करके राइट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे।
इंटर प्रेस कर दीजिएगा, पेशेंस रखेंगे थोड़ा, इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए कंप्लीट हो गया प्रोसेस ये। अभी फिर से यहाँ पर आइएगा और ये जो इसके नीचे वाला कमांड है इसको कॉपी करिएगा, कंट्रोल सी करके, और यहाँ पर ला करके राइट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। इससे एक कॉन्फ़िग फाइल जनरेट हो जाता है, यानी कि tailwind dot config dot J S के नाम से फाइल जनरेट होता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये जो इसके नीचे ये पूरा कोड है ना, इसको कॉपी करना है हमें। यहाँ पर कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद आपका जो project होगा करड वाला डेस्कटॉप पे, जो अभी अपने मन करड के नाम से बनाया ना, इस पर राइट क्लिक करेंगे, शो मोर ऑप्शन और open with V S code, यानी कि विजुअल स्टूडियो कोड में हम इस project को ओपन कर लेंगे। एक एक स्टेप आपको बताया जा रहा है, तो पेशेंस रखिएगा। वीडियो का ड्यूरेशन थोड़ा लंबा होगा, लेकिन आपको एक एक स्टेप बताया जाएगा, कुछ भी कॉपी पेस्ट करने नहीं बोला जा रहा है, ठीक है। तो इस project के अंदर आपको दिख जाएगा tailwind dot config dot J S के नाम से फाइल को ओपन कर लेना है। इसमें जो भी कोड होगा वो आपको यहाँ से हटा देना है कंट्रोल ए करके, और जो आपने कॉपी किया था उसको पेस्ट कर देना। क्या हमने कॉपी किया था ये, या यहाँ पर क्लिक करके आप कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद tailwind dot config dot J S इस फाइल को खोलिएगा, जो भी उसमें होगा सब हटा करके तो पेस्ट कर दीजिएगा। इतना करने के बाद फिर से आप यहीं पर आइएगा और ये रहा index dot C S S, इसके ठीक नीचे दिख जाएगा आपको ये तीन लाइन का कोड, इसको भी कॉपी कर लेना है। ये टेलविंड का सेटअप मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। तो सेटअप कैसे होता है ये भी आपको पता चल जाएगा। इसको कट कर दीजिएगा। कट करने के बाद आपको ये जो एस आर सी फोल्डर है इसमें जाना है। इसके अंदर से आपको index dot C S S दिख जाएगा, क्लिक करके ओपन कर लेना है, या आपको app dot C S S दिखेगा, app dot C S S open करिएगा, index dot C S S मत ओपन करिएगा, ठीक है। App dot C S S open कर लीजिए। App dot C S S में जो भी कोड होगा कंट्रोल ए करके हटा दीजिएगा और इसको पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। ये पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आना है और ये जो आपका app dot J S x होगा इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसमें जो भी कोड होगा सब कुछ आप हटा दीजिएगा। हटाने के बाद कांस्टेंट बनाएंगे ज़रा ऐप के नाम से, कॉलबैक को डिफाइन करेंगे इस तरीके से। हम यहाँ पर हम कॉलबैक फंक्शन का डिफिनीशन करेंगे। आपको यहाँ पर एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट इस कीवर्ड का यूज करना है और एक्सपोर्ट कर देना है ऐप को, तरीके से एक्सपोर्ट कर दीजिएगा। एक्सपोर्ट करने के बाद आप इस फंक्शन के अंदर आ जाओ, रिटर्न कीवर्ड का यूज कर लो इस तरीके से, एक पैरेंथेसिस और एक डिव स्टार्ट करेंगे। इस डिव में आपको एक एच वन लेना है और यहाँ पर आपको ऐसे ही फिलहाल लिख देना है मर्न। अभी हम सेटअप कर रहे हैं तो मर्न CRUD ऑपरेशन, ठीक है, ये आप डिफाइन कर दीजिएगा इस तरीके से ज़रा। और इस एच वन में आपको अभी क्लास नेम का यूज करना है। टेलविंड का देख लेते हैं कि सेटअप हुआ कि सही से कि नहीं। क्लास नेम का यूज करिएगा, इसमें आप डिफाइन कर दीजिए text hyphen red hyphen five hundred, ये कलर डिफाइन कर, ठीक है। इतना करने के बाद आपको एक और चीज़ इसमें डिफाइन करना है, टेक्स्ट हाइफन फाइव एक्सएल, ये डिफाइन कर दीजिएगा।
मैं इंटर प्रेस करके अरेंज कर देता हूँ चीज़ों को ताकि सब कुछ क्लियर आपको दिखे। तो ये क्लास लगाइएगा, ये टेलविंड का क्लास है। अगर ये क्लास काम करेगा इसका मतलब हमारा जो टेलविंड है वो अच्छे से उसका सेटअप हो चुका है। ज़रा यहाँ पर आ जाइए, अभी हम कंपाइल नहीं करेंगे project को, अभी हम कंपाइल करेंगे थोड़ी देर में। पहले तो सी एल एस कर लीजिए, यानी कि क्लियर स्क्रीन कर लीजिए। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर आ जाना है और सर्च करना है इस तरीके से Ant Design, ऐसे सर्च करिएगा Ant Design, और ये एंट डॉट डिज़ाइन जो website है इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आपको पेशेंस रखना है थोड़ा, गेटिंग स्टार्टेड इस पर क्लिक कर देना है। नीचे की तरफ दिख जाएगा यूज विथ वेट, ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ दिख जाएगा N P M install ant dash dash save, इस कमांड को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर ला करके आपको राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना है, इंटर प्रेस कर देंगे तो आपका जो Ant Design है वो इंस्टॉल हो जाएगा। आपको पेशेंस रखना है थोड़ा, जब तक आप यहाँ पर आइए फिर से कंपोनेंट पे क्लिक करिए, कंपोनेंट पे क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ आइकन पे क्लिक करिएगा, क्योंकि हमें आइकन का भी यूज करना है इसलिए हम आइकन को अभी ही इंस्टॉल करेंगे। तो आइकन पे क्लिक कर दीजिए, ये कमांड आपको दिख जाएगा N P M install at the rate ant design slash icon dash dash save. इसको यहाँ पर क्लिक करके कॉपी कर लेना है और राइट क्लिक करिएगा एन पी एम इंस्टॉल, देख लीजिए, ठीक है। तो जो भी आपका Ant Design का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और tailwind CSS का भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा ताकि आप डायरेक्ट इस website पे आ जाएं, ठीक है। और जो जैसे बताया गया वैसे आपको इंस्टॉल करना है, बड़ा ही सिंपल है, कुछ करना नहीं है। यहाँ पर इंटर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो आइकन है वो भी इंस्टॉल हो जाए, उसका भी सेटअप हो जाए। इतना करने के बाद आपको सी एल एस करना है और N P M run dev ये कमांड चलाना है ताकि जो आपका डेवलपमेंट सर्वर है वो स्टार्ट हो जाए और आप आउटपुट देख सकें कि अभी तक आपने क्या काम किया। तो कॉपी कर लीजिएगा, ये जो यू आर एल है। कॉपी करने के बाद आपको एक नया टैब लेना है और इसमें ला करके आपको पेस्ट कर देना है। थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे। नोटिस करिए मर्न CRUD ऑपरेशन जो हमने लिखा था यहाँ पर, ये देखिए app dot J S X में वो दिख गया, लेकिन ये जो क्लास हमने अप्लाई किया ये हमें अप्लाई होता हुआ नहीं दिख रहा है। तो एक काम करते हैं, ये जो index dot C S S है जिसमें यानी कि app dot C S S open करिएगा, यहाँ से app dot C S S, इसमें आपको कंट्रोल जेड कर, ये पहले तो कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद आपको कंट्रोल जेड कर देना है, जो पहले से इसमें कोड था वो ले आना है और index dot C S S आपको ओपन कर लेना है और यहाँ का जो कोड होगा कंट्रोल ए करके पूरा हटा दीजिएगा और ये तीन लाइन यहाँ पर रख, यानी कि index dot C S S में आपको ये तीनों लाइन लिखना था। इतना करने के बाद आउटपुट देखेंगे तो देखिए कलर भी चेंज हो गया और फॉन्ट भी अप्लाई हो गया। तो बोल्ड करके देखेंगे तो app dot J S X में आइएगा, यहाँ पर आपको डिफाइन करना है फॉन्ट हाइफन बोल्ड, बस इतना करना है, फॉन्ट बोल्ड हो जाना चाहिए। ये देखिए बोल्ड हो गया। सेंटर में करना है तो टेक्स्ट सेंटर ये डिफाइन कर दीजिए। तो ये टेलविंड का क्लास है सब। मैं।